Adjective को हिंदी में विशेषण बोलते हैं। Adjectives are words that modify or qualify a noun. They are also known as describing words. Adjective ऐसा शब्द होता है जो किसी नाउन या संज्ञा की विशेषता बतलाता है, अर्थात वह संज्ञा की वर्णना करता है। Adjective लैटिन उपसर्ग एड और जेक्ट शब्द से आया है, जिनका मतलब होता है फेंका हुआ, यानी कि ऐसा शब्द जिसे नाउन के तरफ फेंका गया हो। उदाहरण के तौर पर हम लोग कई वाक्य देखते हैं। The Taj Mahal is a beautiful monument. It is made of white marble. यहाँ पर ताजमहल की विशेषता ब्यूटीफुल शब्द बताता है, इसलिए ब्यूटीफुल Adjective है। दूसरे वाक्य में वाइट मार्बल या संगमरमर की विशेषता बतलाता है, इसलिए वहाँ Adjective वाइट है। अगला पार्ट Of Speech Verb है। Verb लैटिन शब्द वर्बम से आया है, जिसका मतलब होता है शब्द। Verb का यह मतलब दिखाता है कि Verb सबसे इम्पोर्टेंट शब्द है। इसको हिंदी में क्रिया बोलते हैं। Verb दिखाता है कोई या कोई चीज़ या व्यक्ति क्या करता है। A verb is a word that shows what a person does or what a thing or um, what is done to a person or thing. उदाहरण के तौर पर हम लोग दो वाक्य लेते हैं। Prakash swam in the pool. The sun shone brightly. यहाँ पर स्वैम या तैरना और शोन चमका वर्ब्स है, क्योंकि ये दर्शाता है कि प्रकाश और सन क्या कर रहा है।
अगला पार्ट ऑफ स्पीच Adverb है। Adverb लैटिन शब्द एडवर्बियम से आया है, जिसका मतलब है Verb की तरफ। Adverbs are words that qualify or modify a verb or an adjective. Adverbs can also qualify or modify other adverbs. यानी कि Adverb वैसा शब्द है जो किसी क्रिया की विशेषता बतलाता है या फिर किसी विशेषण की विशेषता बतलाता है। एडवर्ब्स दूसरे एडवर्ब्स की भी विशेषता बतला सकता है। एडवर्ब्स को हिंदी में क्रिया विशेषण बोलते हैं। आइए उदाहरण के तौर पर हम लोग कई वाक्य देखते हैं। He ran quickly. The house is very beautiful. He ran very quickly. पहले वाक्य में क्विकली रैन को क्वालिफाई करता है, यानी कि रैन या दौड़ा की विशेषता क्विकली से बताता। पहले वाक्य में क्विकली रैन को क्वालिफाई करता है, यानी कि रैन या दौड़ा की विशेषता क्विकली या तेजी से बताता है, इसलिए यहाँ पर क्विकली Adverb या क्रिया विशेषण है। दूसरे वाक्य में ब्यूटीफुल या सुंदर Adjective या विशेषण जो कि मकान या हाउस है की विशेषता बतलाता है, और वेरी या बहुत ब्यूटीफुल या सुंदर की विशेषता बतलाता है, इसलिए यहाँ पर बहुत Adverb है। तीसरे वाक्य में क्विकली या जोर से रैन या दौड़ा की विशेषता बतलाता है, इसलिए क्विकली Adverb या क्रिया विशेषण है। अब वेरी शब्द या बहुत क्विकली या जोर से की विशेषता बतलाता है, इसलिए वेरी भी Adverb है। इसलिए हम लोग बोल सकते हैं कि वेरी क्रिया विशेषण का क्रिया विशेषण है।
अगला पार्ट ऑफ स्पीच Preposition है। प्रीपोज इसको हिंदी में संबंधवाचक शब्द बोलते हैं। Preposition लैटिन शब्द प्रेपोजिटियो से आया है, जिसका मतलब होता है अ पुटिंग बिफोर। पोजिट दिखाता है कि अ वर्ड प्लेस्ड और प्री दिखाता है बिफोर। इसलिए मूल लैटिन परिभाषा के अनुसार preposition is a word placed before a noun. वास्तव में a preposition is a word that links a noun और a pronoun to the rest of the sentence. यानी कि Preposition वह शब्द है जो नाउन या प्रोनाउन का संबंध वाक्य के दूसरे अंश या अंशों के साथ दिखाता है। कुछ कॉमन प्रीपोजिशंस हैं at, on, in, into, above, below, by etcetera. उदाहरण के तौर पर हम लोग कई वाक्य लेते हैं। The book is on the table, the ball is under the table. पहले वाक्य में ऑन टेबल के साथ बुक का संबंध दिखाता है और यह Preposition है। दूसरे वाक्य में अंडर Preposition है क्योंकि यह बॉल का संबंध टेबल के साथ दिखाता है।
आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया है। मिलते हैं अगले वीडियो में।